traditional addition method में क्या होता है, अगर आपको इसको addition करना है, तो आप 5 plus 2 करोगे, 8 plus 4 करोगे, और ऐसे से करते होगे, चाले जाओगे, पर अला method कुछ नया method है, जो बहुती fast and quick method में आता है, इसमें आप करते हो left to right calculate, तो ये कैसे होगा, अगर आपको same portion को solve करना है, तो you will do 7 plus 7, जिसका answer आता है 14, जो आप पूरा लिखोगे, फिर होता है 4 plus 8 होता है 12, आप 12 को ना लिखके, 2 ऐसे लिखोगे, 1 नीचे लिखोगे, and 5 plus 2 is 7, अब आपको क्या करना है, जो 2 के नीचे 1 आया है, उसको अपने next digit पे add कर देना है, तो इसका answer आएगा, 1, 4 plus 1 is 5, और 2, 7, तो ये होता है Allah method में, अब आपको लगेगा, it is not so different, लेकिन अगर मैं आपको बड़े-बड़े question solve कराऊ नी, जिससे आपको पता चलेगा, ये different कैसे हो सकता है, तो let's say मैं आपको एक sum दे देती हूं, 7, 4, 3, 5, 6, plus 4, 2, 8, 1, 4, अब आपको इसको Allah method से solve करना है, तो you know that 7 plus 4 is 11, 4 plus 2 is 6, 8 plus 3 is 11, तो 11 उपर नीचे, 5 plus 1 is 6, 6 plus 4 is 10, तो 0 उपर 1 नीचे, अब उसमें हमें इसको next digit मैं से add कर देना है, तो अब आप करोगे, 1, 1, 6 plus 1 is 7, it is 1, 6 plus 1 is 7, and 0, फेरा, isn't it great, अब हम और question अगर solve करते हैं, अगर हम मैं आपको देती हूं, 8, 1, 9, 3, 3 plus 4, 2, 8, 2, इसको कैसे solve करेंगे, again 8 plus 4 is 12, जो कि आप पूरा लिख दोगे, 2 plus 1 is 3, 9 plus 8 कितना होता है, 17, तो 7 और 1 नीचे, 3 plus 2 is 5, अब आप इसको इसमें ऐसे add कर दो, 1, 2, 3 plus 1 is 4, 7, 5, यह आपका allow method है, जो की बहुत ही different और fastest होता है, आप इसको खुब practice करें, जितना practice करेंगे, you will become perfect, और आने वाले वीडियो में हम आपको dot method बताएंगे, जो की fastest way of calculation होता है, so stay tuned, till then bye bye, take care.